जिस चंद्र मास में संक्रांति नहीं होती उसे अधिक मास या मल मास कहते हैं। ब्रह्मा जी द्वारा रचित प्रकृति के नियमानुसार बारह मास थे। फिर इस तेरहवें मास की आवश्यकता क्यों पड़ी, इसके पीछे एक वरदान की कथा है। दैत्यराज हिरण्यकश्यप ने अमर होने के लिए ब्रह्मा जी की कठोर तपस्या की। उसकी तपस्या से प्रसन्न होकर ब्रह्मा जी ने उसे वरदान मांगने को कहा। तब हिरण्यकश्यप ने ब्रह्मा जी से कहा कि उनके बनाए प्राणी सुर, असुर, पशु, पक्षी और मनुष्य उसे ना मार पाएं। वह न दिन में मरे न रात में, न घर के भीतर मरे न घर के बाहर, न पृथ्वी पर मरे न आकाश में। वह न किसी युद्ध में अस्त्र से मरे न किसी शस्त्र से, न बारह मास में मरे। वे पूरे ब्रह्मांड का एक छत्र राजा कहलाए। ब्रह्मा जी ने उसे उसका मन चाहा वरदान दे दिया। वरदान पाकर हिरण्यकश्यप अपने को भगवान मानने लगा। जो उसे भगवान नहीं मानता वह उसका वध करवा देता था। उसका पुत्र प्रहलाद भगवान विष्णु का भक्त था। हिरण्यकश्यप ने अपने पुत्र को खूब यातनाएं दी, लेकिन उसने ना तो भगवान विष्णु की भक्ति छोड़ी और ना ही अपने पिता को भगवान माना। अंत में भगवान विष्णु ने ब्रह्मा जी के वरदान अनुसार नरसिंह रूप में प्रकट होकर हिरण्यकश्यप का वध किया। इसके लिए उन्होंने बारह मास के अतिरिक्त तेरहवें मास के रूप में अधिक मास का निर्माण किया। नरसिंह अवतार धरा, यानी न सुर न असुर, न नर न पशु और न ही ब्रह्मा जी की सृष्टि का अंग। उस समय संध्या वेला थी, यानी न दिन था न रात। महल की चौखट पर ले जाकर वध किया, न महल के भीतर न बाहर। यह युद्ध भी नहीं था। उन्होंने उसे अपनी जंघा पर रखकर उसके पेट को अपने नाखूनों से चीर कर वध किया, यानी ना तो वो आकाश में मरा और ना ही पृथ्वी पर, ना किसी अस्त्र से मरा ना ही किसी शस्त्र से। हिरण्यकश्यप के वध करने के उद्देश्य से बना ये तेरहवां मास अधिक मास कहलाया। बारह मास में से हर मास के देवता थे, लेकिन अधिक मास में संक्रांति न होने के कारण कोई भी देवता इस अधिपति बनने को तैयार नहीं हुए। तब सभी ऋषि मुनियों सहित अधिक मास भगवान विष्णु के पास पहुंचे और उन्हें अपनी व्यथा सुनाई। तब भगवान विष्णु उन्हें श्री कृष्ण के पास लेकर गए। श्री कृष्ण ने अधिक मास को वरदान देते हुए कहा कि आज मैं से मैं तुम्हारा स्वामी हूँ और तुम मेरे एक नाम पुरुषोत्तम मास के नाम से जाने जाओगे। और तभी से अधिक मास का नाम पुरुषोत्तम मास हो गया। बोलो राधे राधे।